हे गाइस, मैं हूं सदफ और बिना किसी देरी किए हुए डायरेक्ट आते हैं इस वीडियो के टॉपिक पे। तो nta ने एनसीईआरटी में कुछ अपडेशन किया है और कुछ डिलीटेड टॉपिक और रिड्यूस टॉपिक किए हैं। अभी मैं N C E R T dot N I C dot in के ऑफिशियल पेज पे हूँ। जो भी NCERT के अपडेशन है, डिलीशन या फिर रिड्यूस कह लो आप, उसके जो पीडीएफ थे वो मैंने पहले से ही डाउनलोड करके रखे हैं, तो ये आप मेरी पीडीएफ देख सकते हो। तो ये bigupdation में उन्होंने इसलिए ये टॉपिक को रैशनलाइज किया है क्योंकि ये टॉपिक इलेवेंथ में भी है, ट्वेल्थ में भी है, तो बच्चे को कंबाइन पढ़ना पड़ता है, इलेवेंथ में भी पढ़ो, ट्वेल्थ में भी पढ़ो। और कुछ टॉपिक्स जो बहुत ही ईजी होते हैं, जो दोस्तों के साथ बैठकर याद हो जाते हैं, उस टॉपिक को डिलीट किया गया है। जो एक्स्ट्रा इरेलीवेंट टॉपिक्स थे उसको भी रैशनलाइज किया गया है। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर बायो की NCERT का जो भी डिलीटेड टॉपिक्स है, रैशनलाइज टॉपिक है, वो यहाँ पर ओपन है। तो आप देख सकते हो transport in plants, mineral nutrition, ये पूरा फुल चैप्टर डिलीटेड हुआ है। Digestion and absorption full chapter deleted, wow, यहाँ पर पूरा फुल चैप्टर डिलीट हुआ है इसका। और यहाँ पर strategies for enhancement food production भी डिलीट किया गया है। इकोसिस्टम के भी कुछ टॉपिक्स डिलीट किए गए हैं। एनवायरमेंटल इश्यूज पूरा फुल डिलीटेड, मानी कि बायोलॉजी के अंदर बच्चे लोग को 38 चैप्टर्स पढ़ने पड़ते थे, अभी सिर्फ 2024 के लिए माइट बी 32 चैप्टर्स पढ़ने पड़े। ये हमारे फिजिक्स का रैशनलाइज्ड पीडीएफ है। बहुत सारी चीज़ें डिलीट की गई है, ये जैसे कि फिजिकल वर्ल्ड में ऊपर के जो भी इंट्रोडक्शन थे, what is physics, scope and excitement of, जो भी थे, सब कुछ डिलीट किया गया है। यूनिट्स एंड मेजरमेंट, मतलब कि जो आप फालतू में पढ़ते हो इंट्रोडक्शन की ये ऐसा हुआ था, इसको इतना इन्फॉर्मेशन देना पड़ रहा है, तो वो इंट्रोडक्शन चीज़ें डिलीट की गई है। हाँ, तो यहाँ पर देखिए अर्थ मैग्नेटिज्म डिलीट किया गया है, bar magnet as an equivalent, solenoid को भी डिलीट किया गया है। तो फिजिक्स में इतनी सारी चीज़ें डिलीट की गई है। ये हमारी केमिस्ट्री का पीडीएफ है, इसके अंदर आप देख सकते हो कि full full chapter deleted, solid state, surface chemistry, general principle and processes of isolation of elements, सब डिलीट। इससे अच्छी और बात क्या हो सकती है। Hydrogen full chapter, S block element, P block करना टेंशन कुछ भी नहीं। इनऑर्गेनिक का तो समझो कितना अच्छा हो गया है। एनवायरमेंटल केमिस्ट्री तो ये भी गैसेस, मैटर, सॉलिड्स, जो भी इतने मतलब इजी इजी टॉपिक्स के जो भी थे वो डिलीट किया। केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ भी फुल चैप्टर डिलीटेड। तो केमिस्ट्री के लिए बस इतना ही। अगर मैं अपनी ओपिनियन दूँ इस nta के NCERT rationalise topic के बारे में, तो 2023 के लिए तो ये नामुमकिन सा ही लगता है या मुश्किल सा ही लगता है, क्योंकि nta इतना जल्दी रिड्यूस टॉपिक तो नहीं कर सकती है। बच्चों ने इतने साल पूरी मेहनत की है और लास्ट में ऐसे बताते हो कितना गंदा लगता है। पर 2024 के लिए ये ज़रूर ही रैशनलाइज होगा और बाकी क्या ntaupdation देगा उसके लिए all the best. So we can only hope and we hope for the best, right. बाकी आपकी क्या राय है, कमेंट डाउन बिलो।